क्या आपको पता है कि जापान के वैज्ञानिकों ने एक ऐसा डिवाइस यानी एक ऐसा यंत्र बनाया है जिसकी मदद से आप अपने सपने को एक वीडियो के रूप में देख सकते हो? और क्या आपको पता है कि जो फोटो आप अभी अपने स्क्रीन पर देख रहे हो यह है Computer का Wallpaper जिसका नाम है लैंडस्केप। और इस फोटो, इस Wallpaper को आपने अक्सर Computer की स्क्रीन पर ज़रूर से ज़रूर देखा होगा। लेकिन क्या आपको पता है कि यह फोटो किस इंसान द्वारा खींचा गया था? तो ऐसा ही कमाल के अनलिमिटेड फैक्ट्स को जानने के लिए वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। फैक्ट नंबर टेन, क्या आप जानते हैं कि जापान में एक रिजॉर्ट मौजूद है, यानी एक तरह का होटल जिसका नाम है टोमामू रिजॉर्ट। और ये जो रिजॉर्ट है ये एक पहाड़ की चोटी के ऊपर बनाया गया है। जी हाँ, सही सुना आपने, यानी जो पहाड़ होता है उसके सबसे ऊपर वाले हिस्से को चोटी बोलते हैं और उसी चोटी पे ये एक होटल यानी एक रिजॉर्ट बना हुआ है। और जब लोग यहाँ खाना खाते हैं तो उन्हें यह महसूस होता है कि वह बादलों में तैर कर खाना खा रहे हैं। और उन्हें यह क्यों महसूस होता है वो आप स्क्रीन पर फोटो देखकर समझ ही सकते हैं। और इसी खासियत के कारण कि ये जो होटल है, ये रिजॉर्ट है, ये बादलों में बना हुआ है, बादलों के बीच में बना हुआ है, बादलों में तैर रहा है, इसी खासियत के कारण ये जो होटल, ये जो रिजॉर्ट है, इस दुनिया के कुछ खास अमेजिंग और अद्भुत रिजॉर्ट में इसका नाम गिना जाता है। फैक्ट नंबर नाइन, जिस electricity यानी बिजली की मदद से आप अपना मोबाइल चार्ज करते हो, अपने घर में टीवी चलाते हो, अपने घर में एसी चलाते हो, लेकिन क्या आपको पता है कि ये जो बिजली यानी electricity है हमारे भारत देश में सबसे पहले कहाँ लाया गया? यानी जो electricity है वो हमारे भारत में सबसे पहले किस जगह स्थापित किया गया? तो सुन लीजिए, बेंगलुरु वो पहला शहर था या पहला शहर है जहां सबसे पहले बिजली लाया गया, यानी बेंगलुरु के लोगों को सबसे पहले electricity नसीब हुआ और उसके बाद ये धीरे-धीरे भारत के अन्य जगहों में फैला। फैक्ट नंबर एट, जैसा कि आपको पता होगा कि आज के लोग बहुत ही एडवांस हो चुके हैं, आज का ज़माना बहुत ही एडवांस हो चुका है, लेकिन आज के लोग बिना किसी सबूत के किसी भी चीज़ पर विश्वास नहीं करते हैं। तो एक बार क्या हुआ कि जैसा कि आपको पता होगा कि सोनी एक बहुत ही बड़ी कंपनी है जो कि टीवी, मोबाइल बहुत चीज़ों को मैन्युफैक्चर करती है। तो एक बार सोनी कंपनी ने एक हेडफोन लॉन्च किया जिसका नाम था वॉकमैन। और सोनी कंपनी ने यह बताया कि ये जो हेडफोन है ये वाटर प्रूफ है। जी हाँ, सही सुना आपने, ये जो हेडफोन है ये वाटर प्रूफ है। लेकिन लोगों को यह विश्वास नहीं हुआ कि ये जो हेडफोन है ये वाटर प्रूफ है। और सिर्फ लोगों को विश्वास दिलाने के लिए, सिर्फ लोगों को विश्वास दिलाने के लिए सोनी कंपनी ने इस हेडफोन को पानी के बोतल के अंदर बेचना शुरू कर दिया।
जी हाँ, सही सुना आपने। लोगों को यह साबित करने के लिए कि ये वॉकमैन हेडफोन वाटरप्रूफ है, सोनी कंपनी ने इसे बोतल के अंदर बेचना शुरू कर दिया। और सच बोले तो इस बोतल के अंदर बेचने के कारण ही यह जो हेडफोन है बहुत ही ज़्यादा मात्रा में बिका। तो इससे आप एक बात सीख लीजिए कि विश्वास बहुत ही बड़ा चीज़ होता है। फैक्ट नंबर सेवन, क्या आपको पता है कि एक ऐसा कार है जिसके अंदर एक Swimming पूल मौजूद है? जी हाँ, सही सुना आपने, यानी एक कार के अंदर एक Swimming पूल मौजूद है। तो वो कौन सा कार है सुन लीजिए। तो वो है दुनिया का सबसे लंबा कार जिस जो कि लेमोसिन कंपनी द्वारा बनाया गया था। और इस कार के अंदर सच का एक Swimming पूल मौजूद है जिसमें आप नहा सकते हो। और इस कार की बहुत सारी और भी खासियत है, और वो ये है कि इस कार की लंबाई है 100 मीटर और इस कार में करीब करीब 26 चक्के यानी टायर्स लगे हुए हैं। और एक और हैरान करने वाली बात बता दूं इस कार की कि इस कार के अंदर सच का एक हेली हेलीपैड मौजूद है, यानी इस कार के ऊपर एक हेलीकॉप्टर सच में उतर सकता है। लेकिन एक बार किसी कारण से ये जो कार है इसे इसके कंपनी वालों ने तोड़ दिया। लेकिन जब इसके ऑनर्स को ये पता चला कि इस कार के अंदर बहुत सारी खासियत थी और ये कार इस दुनिया का सबसे लंबा कार था, तो इस कार को वापस बना दिया गया और ये कार इस दुनिया का सबसे लंबा कार है करंटली। फैक्ट नंबर सिक्स, क्या आप जानते हैं कि एक इंसान ने एक ऐसा स्कार्फ यानी एक ऐसा गमछा बनाया है कि अगर आप इस गमछे को ओढ़ लोगे तो इस दुनिया का कोई भी कैमरा आपका फोटो नहीं खींच सकता है। जी हाँ, सही सुना आपने, एक ऐसा गमछा है जिसे अगर आप ओढ़ लोगे तो कोई भी आपकी फोटो नहीं खींच सकेगा। तो इस गमछे का नाम है इशू, और इसे कुछ ऐसे तरीके से बनाया गया है कि अगर कोई फोटोग्राफर आपका फोटो खींचता है तो आपको पता होगा कि फोटो खींचते समय फ्लैश ऑन होता है, और अगर वो फ्लैश ऑन होगा तो दुनिया का ऐसा कोई भी कैमरा नहीं है जो आपका फोटो खींच सके, क्योंकि उस फोटो में आपका चेहरा नहीं आएगा, सिर्फ वो गमछा आएगा, क्योंकि उस गमछे को ऐसी टेक्नोलॉजी से बनाया गया है। क्योंकि कई बार लोग अपना फोटो खिंचवाना नहीं चाहते हैं, लेकिन कुछ फोटोग्राफर्स जो कि कुछ ज़्यादा ही ढीठ होते हैं वो खींच लेते हैं, और इन्हीं ढीठ फोटोग्राफर से बचने के लिए ये गमछा एक नंबर कारगर गमछा है। अगर आप इसे ओढ़ लीजिएगा तो दुनिया का ऐसा कोई भी कैमरा नहीं है जो कि आपका फोटो खींच सके। फैक्ट नंबर फाइव, क्या आपने टर्मिनेटर टू जो कि एक हॉलीवुड मूवी है उसे देखा है? अगर नहीं देखा है तो जाके देख लीजिए। इस मूवी में एक एक्टर है जिनका नाम है श्वार्ज़नेगर, और जो लोग हॉलीवुड फिल्म के शौकीन हैं वो इस वीडियो को ज़रूर से ज़रूर, इस फैक्ट को ज़रूर से ज़रूर देखिएगा। और श्वार्ज़नेगर को बहुत लोग जानते भी होंगे। और ये जो श्वार्ज़नेगर है ये इस, ये इस दुनिया के सबसे ज़्यादा पैसा लेने वाले एक्टर्स में से एक है, क्योंकि इन्होंने इस टर्मिनेटर टू फिल्म में सिर्फ एक शब्द बोलने के लिए पंद्रह लाख रुपए लिया था।
जी हाँ, सही सुना आपने, यानी सिर्फ एक शब्द, एक वर्ड बोलने के लिए इन्होंने पंद्रह लाख रुपए लिया था। यानी मैं जो बोला ना पंद्रह लाख, इन्होंने सिर्फ ये दो शब्द बोलने के लिए तीस लाख रुपए ले लिए होंगे। बाप रे बाप, यानी इन्होंने करीब मान लीजिए अगर तीस सेकंड का भी कोई डायलॉग बोला होगा तो ये तो करोड़पति बन गए होंगे। Fact number four, Patanjali company, जिसके मालिक है बाबा रामदेव जी, और ये पतंजलि कंपनी अभी भारत में काफ़ी ज़्यादा ही फेमस हो गई है। और आपको पता होगा कि ये पतंजलि कंपनी बहुत सारी चीज़ें मैन्युफैक्चर करती है, लाइक आटा, चावल, शैम्पू, दवाई और भी बहुत चीज़, बहुत आयुर्वेदिक चीज़ें को। लेकिन क्या आपको पता है कि एक साल पहले पतंजलि ने एक ऐसा चीज़ लॉन्च कर दिया, एक ऐसा प्रोडक्ट लॉन्च कर दिया जिसके बारे में सुनकर आप भी हैरान हो जाएंगे, और वो है पतंजलि सिम कार्ड्स। जी हाँ, सही सुना आपने, पतंजलि ने एक अपना सिम कार्ड भी लॉन्च कर दिया है जिसका नाम है स्वदेशी समृद्धि सिम कार्ड्स, और इसे पतंजलि कंपनी ने बीएसएनएल कंपनी के साथ पार्टनरशिप करके लॉन्च किया है। और अगर इस सिम कार्ड को आप खरीदोगे तो आपको पाँच लाख पाँच लाख रुपए तक का बीमा करवाया जाएगा, आपका इंश्योरेंस होगा। और बाबा रामदेव जो कि इस पतंजलि कंपनी के मालिक है, उन्होंने ये कहा है कि इस सिम से जितना भी प्रॉफिट उनकी कंपनी को होगा वो इन सभी पैसों को गरीब बच्चों में दान कर देंगे। मतलब वो दिन दूर नहीं जब Patanjali company mobile, computer, car, aeroplane, helicopter ये सब भी लॉन्च करने लगेगी। फैक्ट नंबर थ्री, क्या आपको पता है कि Norway इस दुनिया का एकमात्र ऐसा देश है जो इस दुनिया में बैठे हुए किसी भी स्टूडेंट यानी छात्र को फ्री में एजुकेशन देने के लिए तैयार है। यानी अगर आप Norway जाओगे तो यहाँ की पब्लिक यूनिवर्सिटीज़ में आप जितना चाहे उतना पढ़ सकते हो, वो भी फ्री में, क्योंकि Norway की गवर्नमेंट, Norway की सरकार दुनिया में बैठे हुए किसी भी इंसान को बिना पढ़ा लिखा नहीं देखना चाहती है। और पढ़ाई को लेकर यहाँ की गवर्नमेंट बहुत ही ज़्यादा स्ट्रिक्ट है, और इसी स्ट्रिक्टनेस के कारण Norway के जो लोग होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा पढ़े लिखे होते हैं। फैक्ट नंबर टू, क्या आप जानते हैं कि जापान के वैज्ञानिकों ने एक ऐसा डिवाइस यानी एक ऐसा यंत्र बनाया है जिसकी मदद से आपने पिछली रात क्या सपना देखा उसका एक फुल वीडियो देख सकते हो। जी हाँ, सही सुना आपने, यानी पिछले रात आपने कौन सा सपना देखा, आप अगर अपने सपने को भूल गए हो तो इस डिवाइस की मदद से आप उसका एक फुल वीडियो देख सकते हो। मतलब एक तरह से देखा जाए तो ये जो डिवाइस है, ये जो यंत्र है, आपके सपने का एक फुल वीडियो आपको दिखा रहा है। और इस डिवाइस का नाम है एमआरआई मशीन, जो कि आपके सपने को एक वीडियो में कन्वर्ट कर देता है। और इसी खासियत के कारण ये डिवाइस इस दुनिया का इकलौता ऐसा डिवाइस है जो ये काम करने के लिए कैपेबल है। लेकिन आप ये मत सोच लीजिएगा कि ये डिवाइस आपकी पूरी ज़िंदगी का सपना को एक वीडियो में दिखा सकता है। आपने पिछले रात क्या सपना देखा उसके अगले दिन ये ये डिवाइस उस उसका वीडियो तैयार कर सकता है। इसकी कैपेबिलिटी इतनी ही है।
फैक्ट नंबर वन, क्या आप जानते हैं कि जो आप अभी अपने स्क्रीन पर फोटो देख रहे हो यह है Computer में मौजूद Wallpaper जिसका नाम है लैंडस्केप, जो कि आप अक्सर हर एक Computer में देखते हो। हर एक Computer के Wallpaper की स्क्रीन पर अक्सर ये फोटो लगा होता है। लेकिन क्या आपको पता है कि ये जो फोटो है किस इंसान ने खींचा था और कब खींचा था और कहाँ खींचा था? मैं आपको पहले बता दूं कि ये जो फोटो है बिल्कुल अनएडिटेड है, इसमें एक ज़रा भी एडिट नहीं किया गया है। और इस फोटो को खींचने वाले शख्स इंसान का नाम था चार्ल्स ओरियर, जिसने अमेरिका के कैलिफोर्निया के लॉस कोरेनोस गांव के एक खेत में इस फोटो को सन उन्नीस सौ छियानवे में खींचा था। और इस फोटो को माइक्रोसॉफ्ट ने 2000 सन 2000 में खरीद लिया और सभी कंप्यूटर्स के Wallpaper स्क्रीन पे इसी फोटो को सेट कर दिया, जिसे आप आज देखते हो। तो चलिए दोस्तों, वीडियो यहीं पे ख़त्म होता है। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा और वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल Factstorage को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ से प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे सेट कर दीजिए। और अगर आपको मेरे ऐसे ही और वीडियोस देखने हैं तो ऊपर दिए गए आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में। Thanks for watching.